स्वागत है आप सबका Rapid Geo के एक नए वीडियो में। और आज हम कक्षा 10 के भूगोल विषय के चैप्टर 4 जो कृषि है उससे संबंधित Objective Questions डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की पॉइंट ऑफ व्यू से पूरे चैप्टर को कवर किया गया है। मैं आशा करता हूं इस वीडियो को देखने वाले सभी स्टूडेंट्स इस चैप्टर से संबंधित पूछे गए कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को मिस नहीं करेंगे। जल्दी ही Rapid Geo पर जैक द्वारा जारी किए गए सभी मॉडल क्वेश्चन पेपर के आंसर भी अवेलेबल होंगे। तो करियर और एजुकेशन से जुड़ी ऐसी ही वीडियोस के लिए बने रहिए मेरे साथ। आइए शुरू करते हैं।
पहला प्रश्न है, भारत की कितनी जनसंख्या कृषि कार्यों में लगी है? ऑप्शन ए है एक तिहाई, ऑप्शन बी है दो तिहाई, ऑप्शन सी है आधी और ऑप्शन डी है तीन चौथाई। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि दो तिहाई। आज भी भारत में की लगभग दो तिहाई जनसंख्या जो है वो कृषि कार्यों में ही लगी हुई है। प्रश्न संख्या दो है, कर्तन दहन कृषि के अन्य नाम क्या क्या हैं? पहला ऑप्शन है झूम कृषि, दूसरा ऑप्शन है पालमू, तीसरा ऑप्शन है दीपा और चौथा ऑप्शन है इनमें से सभी। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि इनमें से सभी। झूम कृषि, पालमू और दीपा कर्तन दहन कृषि के ही अन्य नाम है जिन्हें अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। प्रश्न संख्या तीन है, कर्तन दहन कृषि को असम, मेघालय, मिजोरम तथा नागालैंड में क्या कहा जाता है? पहला ऑप्शन है झूम कृषि, दूसरा ऑप्शन है पालमू, तीसरा ऑप्शन है दीपा और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि झूम कृषि। कर्तन दहन कृषि को असम, मेघालय, मिजोरम तथा नागालैंड जैसे उत्तर पूर्वी राज्यों में झूम कृषि के नाम से जाना जाता है। चौथा प्रश्न है, कर्तन दहन कृषि को छत्तीसगढ़ तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में क्या कहा जाता है? पहला ऑप्शन है झूम कृषि, दूसरा ऑप्शन है पालमू, तीसरा ऑप्शन है दीपा और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि छत्तीसगढ़ तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह को कर्तन दहन कृषि को दीपा के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या पाँच है, झूम कृषि किस प्रकार की खेती है? पहला ऑप्शन है प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि, दूसरा दूसरा ऑप्शन है गहन जीविका कृषि, तीसरा ऑप्शन है वाणिज्यिक कृषि और चौथा है इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि। प्रश्न संख्या छह है, गहन जीविका कृषि किस स्थान पर की जाती है? पहला ऑप्शन है जहां जनसंख्या कम होती है, दूसरा ऑप्शन है जहां जनसंख्या नहीं होती है, तीसरा ऑप्शन है जहां जनसंख्या अधिक होती है और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि जहां जनसंख्या अधिक होती है। ऐसा स्थान जहां जनसंख्या का दबाव अधिक होता है वहां पर गहन जीविका कृषि अपनाई जाती है। प्रश्न संख्या सात है, वाणिज्यिक कृषि का उद्देश्य क्या होता है? पहला ऑप्शन है जीवन यापन करना, दूसरा ऑप्शन है व्यापार करना एवं लाभ कमाना, तीसरा ऑप्शन है अगले साल के लिए बीजों की व्यवस्था करना और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि व्यापार करना एवं लाभ कमाना। प्रश्न संख्या आठ है, चाय, कॉफी, रबर, गन्ना इत्यादि किस प्रकार की कृषि का उदाहरण है? पहला ऑप्शन है प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि, दूसरा ऑप्शन है गहन जीविका कृषि, तीसरा ऑप्शन है वाणिज्यिक कृषि और चौथा ऑप्शन है वानिकी। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि वाणिज्यिक कृषि। इस प्रकार की कृषि का उद्देश्य होता है व्यापार करना एवं लाभ कमाना। प्रश्न संख्या नौ है, सस्य प्रारूप क्या है? पहला ऑप्शन है मौसम, दूसरा ऑप्शन है सस्य ऋतुएं, तीसरा ऑप्शन है फसल और चौथा ऑप्शन है कच्चा माल। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि सस्य ऋतुएं। प्रश्न संख्या दस, भारत में कितनी सस्य ऋतुएं पाई जाती हैं? पहला ऑप्शन है एक, दूसरा ऑप्शन है दो, तीसरा ऑप्शन है तीन और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि तीन। ऐसी फसल जिसे अत्यधिक वर्षा एवं अत्यधिक तापमान की आवश्यकता होती है क्या कहलाती है? पहला ऑप्शन है रबी, दूसरा ऑप्शन है खरीफ, तीसरा ऑप्शन है जायद और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि खरीफ। खरीफ ऐसी फसल होती है जिसे अत्यधिक वर्षा और अत्यधिक तापमान की आवश्यकता होती है। प्रश्न संख्या बारह है, ऐसी फसल जिसे कम वर्षा सामान्य रूप से 100 सेंटीमीटर से कम एवं कम तापमान की आवश्यकता होती है क्या कहलाती है? पहला ऑप्शन है रबी, दूसरा ऑप्शन है खरीफ, तीसरा ऑप्शन है जायद और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त में से सभी। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि रबी। रबी ऐसी फसल है जिसे कम वर्षा और कम तापमान की आवश्यकता होती है। प्रश्न संख्या तेरह है, खरीफ की फसलें कब काटी जाती हैं? पहला ऑप्शन है जून जुलाई, दूसरा ऑप्शन है जुलाई अगस्त, तीसरा ऑप्शन है अगस्त सितंबर और चौथा ऑप्शन है सितंबर अक्टूबर। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि सितंबर अक्टूबर में खरीफ की फसलें काटी जाती हैं। प्रश्न संख्या चौदह है, चावल भारत के किस भाग में मुख्य रूप से उगाई जाती है? पहला ऑप्शन है पूर्वी भाग, दूसरा ऑप्शन है उत्तरी भाग, तीसरा ऑप्शन है पश्चिमी भाग और चौथा ऑप्शन है उत्तर पूर्व एवं दक्षिण पूर्वी भाग। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि उत्तर पूर्व एवं भारत के दक्षिण पूर्वी भागों में चावल मुख्य रूप से उगाई जाती है। प्रश्न संख्या पंद्रह है, चावल के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? यानी कि विश्व में चावल के उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा है? पहला ऑप्शन है पहला, दूसरा ऑप्शन है दूसरा, तीसरा ऑप्शन है तीसरा और चौथा ऑप्शन है चौथा। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि दूसरा। विश्व में चावल उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान प्राप्त है। प्रश्न संख्या सोलह है, विश्व का सबसे बड़ा चावल उत्पादक देश कौन सा है? पहला ऑप्शन है भारत, दूसरा ऑप्शन है चीन, तीसरा ऑप्शन है अमेरिका और चौथा ऑप्शन है कनाडा। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि चीन। विश्व में चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश चीन है।
अगला प्रश्न है, चावल उगाने के लिए कितनी वर्षा एवं तापमान की आवश्यकता होती है? पहला ऑप्शन है 50 सेंटीमीटर वर्षा एवं 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान। दूसरा ऑप्शन है 50 सेंटीमीटर वर्षा एवं 25 डिग्री सेल्सियस से कम तापमान। ऑप्शन सी है 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा एवं 25 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक तापमान। और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी, यानी कि चावल उगाने के लिए 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा एवं 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान की आवश्यकता होती है। प्रश्न संख्या 18 है, गेहूं किस प्रकार की फसल है? पहला ऑप्शन है खरीफ, दूसरा ऑप्शन है रबी, तीसरा ऑप्शन है जायद और चौथा ऑप्शन है सभी। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी, यानी कि रबी। गेहूं रबी फसल का एक उदाहरण है। प्रश्न संख्या 19 है, पंजाब, हरियाणा एवं उत्तर प्रदेश में कौन सी फसल मुख्य रूप से उगाई जाती है? पहला ऑप्शन है चावल, दूसरा ऑप्शन है गेहूं, तीसरा ऑप्शन है कपास और चौथा ऑप्शन है चाय। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी, यानी कि गेहूं। पंजाब, हरियाणा एवं उत्तर प्रदेश जैसे भारत के उत्तर पश्चिमी राज्यों में गेहूं मुख्य रूप से उगाई जाने वाली फसल है। प्रश्न संख्या 20 है, विश्व में सबसे अधिक दालें किस देश में उगाई जाती हैं? पहला ऑप्शन है चीन, दूसरा ऑप्शन है जापान, तीसरा ऑप्शन है भारत और चौथा ऑप्शन है अमेरिका। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी, यानी कि विश्व में सबसे अधिक दालें भारत में उगाई जाती हैं। और आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि भारत विश्व के दाल उत्पादक तथा निर्यातक देशों में अग्रणी स्थान रखता है। प्रश्न संख्या 21 है, ज्वार, बाजरा एवं रागी किस प्रकार की फसलें हैं? पहला ऑप्शन है व्यापारिक फसल, दूसरा ऑप्शन है अखाद्य फसल, तीसरा ऑप्शन है मोटे अनाज और चौथा ऑप्शन है सभी। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी, यानी कि मोटे अनाज। ज्वार, बाजरा एवं रागी जो है वो मोटे अनाजों का उदाहरण है। प्रश्न संख्या 22 है, बाजरा मुख्य रूप से किन राज्यों में उगाई जाती है? पहला ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, दूसरा ऑप्शन है महाराष्ट्र, तीसरा ऑप्शन है गुजरात और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन डी, यानी कि इन सभी राज्यों में बाजरा मुख्य रूप से उगाई जाती है। प्रश्न संख्या 23 है, चाय किस प्रकार की कृषि का उदाहरण? पहला ऑप्शन है बागवानी कृषि, दूसरा ऑप्शन है गहन जीविका कृषि, तीसरा ऑप्शन है रोपण कृषि और चौथा ऑप्शन है अन्य। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी, यानी कि रोपण कृषि। चाय जो है वो रोपण कृषि का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। प्रश्न संख्या 24 है, चाय के पौधे के लिए किस प्रकार की जलवायु आवश्यक है? पहला ऑप्शन है मानसूनी, दूसरा ऑप्शन है शीत, तीसरा ऑप्शन है उष्ण एवं उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु और चौथा ऑप्शन है किसी अन्य प्रकार की जलवायु। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी, यानी कि उष्ण एवं उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु। आप मेरे इसी चैनल पर कक्षा 10 के भूगोल विषय से संबंधित पहले, दूसरे एवं तीसरे चैप्टर से संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न तथा अभ्यास प्रश्न की वीडियो देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको ऊपर के आई बटन में भी दिख रहा होगा, साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक डाल दिया गया है।
चाय की फसल के लिए किस प्रकार की वर्षा की आवश्यकता होती है? पहला ऑप्शन है मूसलाधार, दूसरा ऑप्शन है रुक रुक कर वर्षा, तीसरा ऑप्शन है फुहारों के रूप में वर्षा और चौथा ऑप्शन है अल्प वर्षा। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी फुहारों के रूप में वर्षा। प्रश्न संख्या 26 है, चाय मुख्य रूप से किन राज्यों में उगाई जाती है? पहला ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, दूसरा ऑप्शन है केरल, तीसरा ऑप्शन है तमिलनाडु और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि चाय मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल, केरल और तमिलनाडु इन सभी राज्यों में उगाई जाती है। इनमें से पश्चिम बंगाल जो है वो चाय का सबसे मुख्य उत्पादक राज्य है। प्रश्न संख्या 27, चाय किस प्रकार की फसल है? पहला ऑप्शन है खाद्य, दूसरा ऑप्शन है अखाद्य, तीसरा ऑप्शन है पेय और चौथा ऑप्शन है अन्य। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि चाय पेय फसल का उदाहरण है। प्रश्न संख्या 28 है, भारत में विश्व की कितनी कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है? पहला ऑप्शन है 10%, दूसरा ऑप्शन है 5%, तीसरा ऑप्शन है 4% और चौथा ऑप्शन है 2%। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि 4%। भारत में विश्व के 4% कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है। प्रश्न संख्या 29 है, फल तथा सब्जियां किस प्रकार की फसलें हैं? पहला ऑप्शन है व्यापारिक फसल, दूसरा ऑप्शन है बागवानी फसल, तीसरा ऑप्शन है रोपण कृषि और चौथा ऑप्शन है अन्य। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि बागवानी फसल। प्रश्न संख्या 30 है, किस फसल के लिए भूमध्य रेखीय जलवायु की आवश्यकता होती है? पहला ऑप्शन है रबर, दूसरा ऑप्शन है चाय, तीसरा ऑप्शन है चावल और चौथा ऑप्शन है मोटे अनाज। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि रबर। रबर जो है वह भूमध्य रेखीय जलवायु में उगने वाला पौधा है। प्रश्न संख्या 31 है, रबर किस प्रकार की फसल है? पहला ऑप्शन है खरीफ, दूसरा ऑप्शन है रबी, तीसरा ऑप्शन है जायद और चौथा ऑप्शन है अन्य। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि खरीफ। प्रश्न संख्या 32 है, प्राकृतिक रबर के उत्पादन में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त है? पहला ऑप्शन है दूसरा, दूसरा ऑप्शन है तीसरा, तीसरा ऑप्शन है चौथा और चौथा ऑप्शन है पांचवा। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि पांचवा। प्राकृतिक रबर के उत्पादन में भारत को विश्व में पांचवा स्थान प्राप्त है। प्रश्न संख्या 33 है, कपास के उत्पादन में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त है? ऑप्शन ए है दूसरा, ऑप्शन बी है तीसरा, ऑप्शन सी है चौथा और ऑप्शन डी है पांचवा। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि तीसरा। भारत विश्व में कपास के उत्पादन में भारत विश्व में तीसरे स्थान पर आता है। प्रश्न संख्या 34 है, कपास उत्पादन के लिए कौन सी मृदा सर्वोत्तम होती है? पहला ऑप्शन है जलोढ़, दूसरा ऑप्शन है लेटेराइट, तीसरा ऑप्शन है लाल तथा पीली और चौथा ऑप्शन है काली मृदा। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि काली मृदा। काली मृदा कपास के उत्पादन के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है, इसीलिए काली मृदा को काली कपासी मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। प्रश्न संख्या 35 है, किस फसल को सुनहरा रेशा कहा जाता है? पहला ऑप्शन है जूट, दूसरा ऑप्शन है कपास, तीसरा ऑप्शन है चाय और चौथा ऑप्शन है रबर। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि जूट। जूट को हमारे देश में सुनहरा रेशा भी कहा जाता है।